नमस्कार दोस्तों, N.D. GOHIL YouTube channel में आपका फिर से हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम कक्षा आठ सत्र दो इकाई सात हार की जीत इकाई के स्वाध्याय के प्रश्नोत्तर के बारे में चर्चा करेंगे, जानकारी प्राप्त करेंगे एवं उसके जवाबों को भी देखेंगे। तो दोस्तों, अगर इस चैनल पर आप पहली बार है या फिर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ दोस्तों, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जैसे ही हम अपने नए वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करें तो तुरंत ही आपको वे वीडियो मिल जाए। और यह वीडियो आपको अगर अच्छा लगे या उपयोगी लगे तो तुरंत ही इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हाँ दोस्तों, कमेंट करना तो बिल्कुल ही ना भूलें। तो दोस्तों, अब देखते हैं स्वाध्याय के प्रश्नोत्तर। स्वाध्याय में मुख्य प्रश्न एक, दिए गए शब्दों की सहायता से रिक्त स्थान भरिए। रिक्त स्थान अर्थात खाली जगह। तो उसमें पहला है, खड़क सिंह इलाके का रिक्त स्थान डाकू था, तो उसका उत्तर आएगा कुख्यात। दूसरा है, अपनी वस्तु की प्रशंसा दूसरों के मुख से सुनने के लिए उनका हृदय रिक्त स्थान हो गया था, तो उसका उत्तर आएगा अधीर। तीसरा है, बाबा जी आज्ञा कीजिए, मैं आपका रिक्त स्थान हूँ, केवल यह घोड़ा न दूंगा, तो रिक्त स्थान में शब्द आएगा दास। दूसरा प्रश्न है, किसने किससे कहा? तो उसमें पहला वाक्य है, दुर्गादत्त वैद्य का नाम सुना होगा, उनका सौतेला भाई हूँ। यह वाक्य अपाहिज ने बाबा भारती से कहा। दूसरा वाक्य है, लोगों को अगर इस घटना का पता लग गया तो वे किसी गरीब का विश्वास न करेंगे। यह वाक्य बाबा भारती ने खड़क सिंह से कहा। मुख्य प्रश्न तीन, प्रश्नों के उत्तर एक दो वाक्यों में लिखिए, जिसमें पहला प्रश्न है, खड़क सिंह बाबा भारती के पास क्यों आया? तो उसका उत्तर कुछ इस प्रकार हो सकता है, खड़क सिंह बाबा भारती के घोड़े सुल्तान को देखने की इच्छा से बाबा भारती के पास आया था। दूसरा सवाल है, बाबा भारती किस बात से डर गए? तो उसका उत्तर इस प्रकार हो सकता है, खड़क सिंह जब घोड़े को देखकर वापस लौट रहा था तब जाते जाते उसने कहा, बाबा जी मैं यह घोड़ा आपके पास न रहने दूंगा। इस बात को सुनते ही बाबा भारती डर गए।
तीसरा प्रश्न है, सुल्तान पर सवार खड़क सिंह ने बाबा भारती से क्या कहा? उत्तर, सुल्तान पर सवार खड़क सिंह ने बाबा भारती से कहा कि अब मैं यह घोड़ा आपको न दूंगा। मुख्य प्रश्न चार, प्रश्नों के उत्तर लिखिए, जिसमें पहला प्रश्न है, बाबा भारती अपना समय कैसे बिताते थे? तो उसका उत्तर है, बाबा भारती गांव के बाहर एक छोटे से मंदिर में रहते थे और भगवान का भजन करते थे। उनके पास एक घोड़ा था जिसे वे सुल्तान कहकर पुकारते थे। भगवान के भजन से जो समय बचता उसे वे घोड़े की सेवा में लगाते थे। वे अपने हाथ से उसे खरहरा करते और उसे दाना खिलाते थे। संध्या के समय वे सुल्तान की पीठ पर सवार होकर आठ दस मील का चक्कर लगाते थे। इस प्रकार बाबा भारती अपना समय बिताते थे। दूसरा प्रश्न, बाबा भारती को किसका डर लगने लगा, क्यों? उत्तर कुछ इस प्रकार होगा। खड़क सिंह ने बाबा भारती के पास सुल्तान को देखा। ऐसा बांका घोड़ा उसने कभी नहीं देखा था। वह उसकी चाल पर लट्टू हो गया। जाते जाते वह बाबा भारती से कह गया था कि वह सुल्तान को उनके पास न रहने देगा। वह डाकू था और जो वस्तु उसे पसंद आ जाए उस पर अपना अधिकार समझता था। इसलिए बाबा भारती को खड़क सिंह का डर लगने लगा। तीसरा प्रश्न, खड़क सिंह ने सुल्तान कैसे प्राप्त किया? उत्तर, एक दिन संध्या के समय बाबा भारती सुल्तान पर सवार होकर घूमने निकले। रास्ते में एक अपाहिज की करुणा भरी पुकार सुनी। उसने बाबा से प्रार्थना की कि उसे घोड़े पर पास के गांव रामवाला तक पहुंचा दे। बाबा को दया आ गई। उन्होंने उस अपाहिज को घोड़े पर बिठा लिया और स्वयं लगाम पकड़कर चलने लगे। अचानक बाबा जी को एक झटका सा लगा। उनके हाथ से लगाम छूट गई। बाबा जी ने देखा कि वह अपाहिज घोड़े पर तनकर बैठा है और घोड़े को भगाए लिए जा रहा है। वह अपाहिज और कोई नहीं, डाकू खड़क सिंह था। इस प्रकार खड़क सिंह ने छल से सुल्तान को प्राप्त किया था। चौथा प्रश्न, घोड़े को वापस आया देखकर बाबा भारती ने घोड़े से कैसा बर्ताव किया?
उत्तर, घोड़े को वापस आया देखकर बाबा जी की खुशी का ठिकाना न रहा। वे उसके गले लगकर रोने लगे। वे बार बार उसकी पीठ पर हाथ फेरने लगे। घोड़े के मुंह पर थपकियां देने लगे। घोड़े के वापस मिलने पर उन्होंने कहा कि अब कोई गरीबों की सहायता से मुंह नहीं मोड़ेगा। इस प्रकार घोड़े को वापस आया देखकर बाबा भारती ने उससे वही बर्ताव किया जो एक पिता अपने बहुत दिन से बिछुड़े हुए बेटे के मिलने पर करता है। मुख्य प्रश्न पाँच, टिप्पणी लिखिए, जिसका विषय है बाबा भारती की महानता। तो आइए उसका उत्तर देखते हैं। बाबा भारती एक संत पुरुष थे। उनका हृदय बहुत विशाल था। उनके हृदय में दीन दुखियों के लिए बहुत दया थी। उन्हें अपनी हानि की अपेक्षा दीन दुखियों की हानि की अधिक चिंता थी। इसलिए उन्होंने खड़क सिंह से कहा था कि जिस छल कपट से तुमने यह घोड़ा प्राप्त किया है, उस घटना को किसी के सामने प्रकट न करना। बाबा के इन्हीं ऊंचे विचारों के कारण खड़क सिंह जैसे डाकू का भी हृदय परिवर्तन हो गया। इस प्रकार अपने आचरण एवं सद्विचारों के कारण बाबा भारती में महानता नजर आती है। मुख्य प्रश्न छह, दिए गए शब्दों के अर्थ से शब्द पहेली पूर्ण कीजिए। तो दोस्तों, यहाँ पर हमें कुछ खड़े अक्षरों में शब्द लिखने हैं और कुछ आड़ी लकीर पर हमें शब्द लिखने हैं। तो उन शब्दों को लिखने के लिए हमें यहाँ पर आधार के रूप में कुछ शब्द दिए गए हैं, उनके ऊपर से हमें उनके समानार्थी या शब्दार्थ लिखने हैं, जिससे यह शब्द पहेली पूर्ण होती है। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि खड़े में पहला शब्द है इच्छा, तो उसके लिए हम उसका समानार्थी शब्द लेते हैं अभिलाषा। दूसरा शब्द है उद्देश्य, तो उसके लिए हम उसका शब्द लेते हैं प्रयोजन। तीसरा है अचानक, तो उसका समानार्थी शब्द हम लेते हैं सहसा। चौथा है दया, तो उसका समानार्थी शब्द होगा करुणा। उस प्रकार अब हम आड़ी लकीर को देखते हैं तो उसमें देखते हैं कि सबसे पहले है बेचैन, तो उसका समानार्थी शब्द है अधीर। दूसरा है बड़ाई, तो उसका समानार्थी शब्द है प्रशंसा। तीसरा है सत्य, तो उसका शब्द है सत्य या सच।
उसके बाद है नभ, तो उसका होगा गगन। और अंत में है नफरत, तो उसका समानार्थी शब्द है घृणा। मुख्य प्रश्न सात, दिए गए शब्दों के विलोम शब्द लिखकर उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो शब्द हमें कुछ इस प्रकार दिए गए हैं, सुंदर, जमीन, संध्या, गरीब और अंत में विश्वास। तो अब हम इन शब्दों के विलोम शब्द लिखेंगे और उन विलोम शब्दों का वाक्य में प्रयोग करेंगे। तो सबसे पहला है सुंदर, तो उसका विलोम यानी कि विरुद्धार्थी शब्द है कुरूप। तो कुरूप शब्द के ऊपर से वाक्य देखते हैं, उसका मुख कुरूप है। कुरूप शब्द का अर्थ होता है कि बदसूरत, जो सुंदर न हो वैसा। दूसरा शब्द है जमीन, तो उसका विरुद्धार्थी शब्द है आसमान। उसका वाक्य, आसमान में बादल छाए हुए हैं। तीसरा है संध्या, तो उसका विलोम शब्द है उषा। तो वाक्य प्रयोग देखते हैं, उषा के समय पंछी चहचहाने लगे। चौथा शब्द है गरीब, तो उसका विलोम शब्द है अमीर। उसका वाक्य देखते हैं, सेठ धनपाल बहुत अमीर आदमी है। पांचवा शब्द और अंतिम शब्द है विश्वास, तो उसका विलोम शब्द है अविश्वास। तो उसका वाक्य में प्रयोग देखते हैं, सेठ जी ने अपने नौकर पर अविश्वास जताया। मुख्य प्रश्न आठ, दिए गए शब्दों में उचित उपसर्ग जोड़कर नए शब्द बनाइए। तो उपसर्ग कुछ इस प्रकार है, दो प्रकार के हैं, एक है प्रति और दूसरा है निर। तो यहाँ पर हमें कुछ शब्द दिए गए हैं, उनके आगे हमें इन उपसर्गों को लगाकर एक नया शब्द बनाना है। तो पहला शब्द है दिन, तो उसके आगे लगेगा प्रति, जिसके आधार पर नया शब्द बनता है प्रतिदिन। उसके बाद दूसरा शब्द है आधार, तो उसके आगे उपसर्ग लगेगा निर, जिसके आधार पर हम नया शब्द बना सकते हैं निराधार। उसके बाद तीसरा शब्द है मूल, जिसके आगे हम निर उपसर्ग लगाकर उसका नया शब्द बना सकते हैं निर्मूल।
चौथा शब्द है कूल, तो उसके आगे हम प्रति उपसर्ग लगाकर उसका नया शब्द बना सकते हैं प्रतिकूल। पांचवा शब्द है जल, तो उसके आगे हम उपसर्ग लगा सकते हैं निर, जिसके आधार पर नया शब्द बनता है निर्जल। और छठा शब्द है दोष, जिसके आगे भी हम निर उपसर्ग लगाकर उसमें से नया शब्द बना सकते हैं निर्दोष। मुख्य प्रश्न नौ, दिए गए शब्दों में प्रत्यय जोड़कर नए शब्द बनाइए, जिसमें प्रत्यय हमें दिए गए हैं इक और त्व। तो आइए देखते हैं पहला शब्द मुख, तो उसके पीछे हम एक प्रत्यय लगाकर उसका नया शब्द बना सकते हैं मौखिक। दूसरा है मनुष्य, तो उसमें हम त्व प्रत्यय लगाकर नया शब्द बना सकते हैं मनुष्यत्व। तीसरा है भूत, तो उसके पीछे भी हम एक प्रत्यय लगाकर उसका नया शब्द बना सकते हैं भौतिक। चौथा शब्द है मम, तो उसके बाद हम प्रत्यय लगा सकते हैं त्व, तो उसका नया शब्द बनता है ममत्व। उसके बाद आता है समाज, तो उसमें हम प्रत्यय लगा सकते हैं एक, जिसमें से नया शब्द बनता है सामाजिक। उसके बाद अंत में दिया गया है सम, तो उसके पीछे हम लगा सकते हैं त्व, जिसके आधार पर नया शब्द बनता है समत्व। मुख्य प्रश्न दस, निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण को पहचान कर उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो उसमें पहला वाक्य है, कहते हैं देखने में भी बड़ा सुंदर है, तो उसमें विशेषण शब्द है सुंदर, जिसके आधार पर हम नया वाक्य बनाते हैं कि गुलाब का फूल सुंदर होता है। दूसरा वाक्य है, परंतु ऐसा बांका घोड़ा उसकी आंखों से कभी नहीं गुजरा था। तो इस वाक्य में विशेषण वाला शब्द है बांका। तो वाक्य प्रयोग देखते हैं, ऐसा बांका नौजवान पूरे इलाके में नहीं था। तीसरा वाक्य है, बाबा भारती ने ठंडे जल से स्नान किया। तो उसमें विशेषण वाला शब्द है ठंडे। तो वाक्य देखते हैं, डर के मारे मेरे हाथ पांव ठंडे पड़ गए। चौथा वाक्य है, अपने प्यारे घोड़े से लिपट कर रोने लगे। तो इस वाक्य में विशेषण शब्द है प्यारे। तो उसका वाक्य प्रयोग देखते हैं, बच्चों को खिलौने बहुत प्यारे होते हैं।
पांचवा वाक्य है, बाबा भारती प्रसिद्ध साधु थे। तो उसमें विशेषण का शब्द है प्रसिद्ध। तो आइए उसका वाक्य प्रयोग करते हैं। ईदगाह प्रेमचंद की एक प्रसिद्ध कहानी है।